Hello everyone, we are starting with next question. और आपका ये नेक्स्ट क्वेश्चन किसका सीरीज़ का पार्ट है, एक सीरीज़ बनाई हुई है mathterm1 करके। तो अगर आपने पहले वाले क्वेश्चंस नहीं देखे, या तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट चेक कर लो, या आप ये हैशटैग यूज़ कर सकते हो। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से। तो यहाँ पे दिया हुआ है D and E are respectively the points on the sides A B and A C of a triangle A B C. तो सबसे पहले तो हमें पता चल गया कि हमारे पास एक ट्राइंगल है ए बी सी, और ए बी पे कौन सी लाइन, कौन सा पॉइंट है आपका, इट इज़ डी, तो इस पे हमने डी बना दिया। AC पे कौन सा पॉइंट है, पॉइंट ई। अब आपको क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी हुई है वो देखो। AD की वैल्यू कितनी दी हुई है आपको, 2 सेंटीमीटर। BD की वैल्यू कितनी दी हुई है आपको, 3 सेंटीमीटर। EC की वैल्यू कितनी दी हुई है आपको, 1.5 सेंटीमीटर। और हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, AE की। तो इसका मतलब what we can do is we can apply BPT theorem to it. BPT theorem कैसे अप्लाई करोगे इसमें, आपको पता है कि लेफ्ट साइड पे आपके पार्ट्स दो बन रहे हैं, AD over DB, और दूसरा आपका क्या बन रहा है, AE over EC। ठीक है, और आप देखो तो आपके पास सारी वैल्यूज़ दी हुई हैं और आपने क्या करना है, बस उसमें सब्स्टिट्यूट करना है। AD की वैल्यू आपको कितनी दी हुई है, 2, DB की वैल्यू कितनी दी हुई है, 3, AE की वैल्यू नोन नहीं है, हमें वही निकालनी है। EC की वैल्यू 1.5 है और 1.5 को इस तरफ ले जाते हैं तो 1.5 ओवर 3, और आपके पास क्या वैल्यू आ जाएगी इसकी, 3 और 1.5 को भी कैंसिल कर सकते हैं, this will be 1, this will be 2, क्योंकि डबल होता है इसका, तो 2 से 2 कैंसिल हो गया, आपके पास फाइनल आंसर कितना बचा, 1 centimetre. So your answer to this one is B part. ठीक है, अब इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं और स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। या thank you for watching, have a great day.